Welcome to the Knower Nikhil learning app. इस ऐप को स्टूडेंट्स के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ही डेवलप किया गया है। इस ऐप के अंदर आप लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स, रिजल्ट्स और एडमिट कार्ड के अपडेट्स पा सकते हैं। साथ ही साथ आप इन सारे ऐप्स को कैटेगरीज, क्वालिफिकेशन एंड लोकेशन के हिसाब से भी देख सकते हैं। इसके अलावा आपको गवर्नमेंट जॉब्स और डिफरेंट एग्जामिनेशन के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को भी डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलता है। आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो एंड्रॉइड प्ले स्टोर से और आप इस ऐप को फाइव स्टार देना ना भूलें।
Hello everyone, my name is Nikhil and welcome to the channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसी नौकरियां बताने वाला हूं जिसके अंदर कोई भी मेंस एग्जामिनेशन नहीं है। जिन स्टूडेंट्स को ज़्यादा नॉलेज नहीं है उन्हें ये बता दूं कि भारत सरकार या फिर राज्य सरकार में जितनी भी सरकारी नौकरियां होती हैं उसके अंदर एक प्रीलिम्स एग्जामिनेशन होता है जो उसको पार करता है, उसके बाद उसका मेंस एग्जामिनेशन होता है जो उसको पार करता है, उसके बाद डिस्क्रिप्टिव होता है या फिर इंटरव्यू होता है या फिर ये पार्ट नहीं भी होता है। लेकिन मेंस एग्जामिनेशन पास करना बहुत बड़ी बात होती है क्योंकि उसके अंदर दो दो सौ मार्क्स का मैथ्स आता है, 200 मार्क्स का इंग्लिश आता है। तो आज के इस वीडियो में हम ऐसी ही नौकरियां निकालने वाले हैं जिसके अंदर बीच का स्पेस है ही नहीं, सिर्फ प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है, उसके बाद या तो नौकरी है, नहीं तो कुछ छोटा मोटा पेपर है और उसके बाद नौकरी है। और दो तीन पॉइंट हैं इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बताता हूं, प्लीज सुन लेना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो। सबसे पहला पॉइंट ये है कि जितनी भी नौकरियां मैं आपको आगे बताने वाला हूं, दस बताऊंगा, दो तीन बोनस भी बताऊंगा, तो बारह तेरह बताऊंगा, उन सब के लिए आपको फ्री बुक्स अवेलेबल है। लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। सबसे पहला लिंक जो है उसके अंदर आप क्लिक करोगे तो ऑलिव बोर्ड की तरफ से आपको बहुत सारी किताबें फ्री में मिलने वाली हैं। I think चालीस पचास के आसपास किताबें हैं जो फ्री में मिलेंगी इन नौकरियों की तैयारी के लिए। तो आप ज़रूर उस लिंक को क्लिक करें और इस नौकरी में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। जीके से लेकर के ऑलमोस्ट बहुत सारे टॉपिक्स हैं जहाँ पर आपको उस बुक्स के अंदर कवर्ड हैं, वो भी फ्री में। सेकंड, आप इनमें से किसी भी नौकरी की तैयारी करना चाहते होगे या फिर सारी नौकरी की तैयारी करना चाहते होगे, इस देश में जितनी भी नौकरियां हैं, तो Knower Nikhil डॉट इन मेरी वेबसाइट है। पचास हज़ार से ज़्यादा लोग वहाँ पे पहले से ही यूज़ करते हैं। वहाँ पे आपको मॉक टेस्ट मिलता है और डेढ़ सौ रुपये पे सारी की सारी आप जितनी भी नौकरियां हैं ना, सबका मॉक टेस्ट खुल जाता है डेढ़ सौ रुपये में। आप कोई भी मॉक टेस्ट दे दीजिए और नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको बीस या पच्चीस मॉक टेस्ट आप खोल सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप मॉक टेस्ट को जरूर एक बार चेकआउट करना। और बस लास्ट पॉइंट हमारा बचा है, जितनी भी नौकरियां मैं बताने वाला हूं उन सब के अंदर जो एग्जामिनेशन पैटर्न है, मतलब जो आपके एग्जामिनेशन में आएगा उसके अंदर ये चार टॉपिक ही हैं जो मोस्टली सब में घूम फिर के आएंगे। सबसे पहला क्वांट, उसके बाद रीजनिंग, उसके बाद जीके, उसके बाद इंग्लिश। ये चार टॉपिक, किसी में तीन होगा, किसी में चारों होगा, या किसी में जीके गायब होगा, बाकी तीन होगा, तो इसी के आसपास घूमेगा। तो चलिए सबसे पहले जॉब को देखते हैं जो टेंथ नंबर पे है वो है आरबीआई अटेंडेंट की जॉब, जिसको कोई भी टेंथ पास स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है। आरबीआई अटेंडेंट की job one of the most prestigious bank के अंदर आपको नौकरी मिलेगी, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंदर। अटेंडेंट कोई बहुत बड़ी पोस्ट नहीं है, मीडियम लेवल की पोस्ट है, लेकिन अगेन टेंथ पास स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 25 साल तक के लोग अप्लाई कर सकते हैं, ज़्यादा उम्र के लोग नहीं कर सकते हैं। फरवरी मार्च के महीने में इसका फॉर्म निकलता है। इसका फॉर्म इस साल भी निकला था, साढ़े आठ सौ के आसपास पोस्ट थे। अगले साल भी निकलेगा। जितने भी मैं आपको बताऊंगा ना वो हर साल निकलते हैं वो सारे के सारी नौकरियां, ऐसा नहीं है कि अचानक से पॉपअप होंगी। तो अपने रडार में रखिए नौकरियों को, Knower Nikhil App डाउनलोड कर लीजिए, वहां पे सारे के सारे जॉब के अपडेट आपको मिलते रहते हैं। तो ये थी हमारी टेंथ नंबर की पोस्ट। अब हम आते हैं नाइन्थ नंबर पे। नाइन्थ नंबर की पोस्ट पे है आईडीबीआई बैंक के अंदर एग्जीक्यूटिव या फिर असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट। इन पोस्टों को कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है। बस 20-25 दिन पहले ही इनका फॉर्म आउट हुआ था और इन दोनों के ऊपर मैंने वीडियो बना करके आपको बताया था। एग्जीक्यूटिव वाली जो पोस्ट होती है वो कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड होती है तीन साल के लिए। अगर आपको वो पसंद करता है तो आपको नौकरी पर रखता है। असिस्टेंट मैनेजर की जो नौकरी होती है उसके अंदर तो आपकी सरकारी नौकरी लगती है और लेकिन आपको साथ में कोर्स करना पड़ता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पे मेंस एग्जामिनेशन नहीं होता, सिर्फ सिंगल एग्जामिनेशन होता है और उसके बाद आपकी नौकरी लग जाती है। वो भी क्या होगा, पीओ मतलब क्या होता है, मैनेजर लेवल पे आप मैनेजर बनोगे उस कंपनी के जो आईडीबीआई बैंक है उसके सीईओ बन सकते हो। कोई बीच में लेटरल एंट्री वाला नहीं बनता है सीईओ तक, जो पीओ से लेकर के जिंदगी भर नौकरी करता है ना वही सीईओ तक जाता है। या फिर मरे से मरे हालत में ना जोनल हेड आप बनोगे ही बनोगे अगर आप कम उम्र में 21, 22, 23 ऐसी उम्र में अगर आप बैंक ज्वाइन कर लेते हो तो। तो ये थी हमारी नाइन्थ नंबर की पोस्ट। अब हम आते हैं हमारे एट्थ नंबर की पोस्ट पे। एट्थ नंबर की पोस्ट पे है AFCAT, air force common admission test. इस पोस्ट को कोई भी ग्रेजुएट या फिर बीटेक स्पेशली भर सकते हैं। इस पोस्ट के थ्रू आप एयरफोर्स में पायलट भी बन सकते हो और ग्राउंड ड्यूटी पे भी जा सकते हो, दोनों ही ऑफिसर लेवल पे। तो सैलरी यहाँ पर क्या मिलने वाली है आपको? सैलरी मिलने वाली है मिनिमम से मिनिमम पचहत्तर हज़ार रुपये महीना, और ये one of the highest paid नौकरी है हमारी कंट्री की। तो इस बेसिस पे आप समझ के चलिएगा कि कितनी अच्छी नौकरी है कि सिर्फ और सिर्फ सिंगल एग्जामिनेशन देना है रिटर्न। हालांकि इसके अंदर जो इंटरव्यू होता है वो वर्ल्ड का टफेस्ट इंटरव्यू में से एक होता है, बट स्टिल हम रिटर्न की बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो रिटर्न यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सिंगल एग्जामिनेशन देना है जो कि एयरफोर्स खुद लेता है। एयरफोर्स खुद वो एग्जामिनेशन लेता है। इसके अंदर स्पेशली बीटेक के कैंडिडेट को, साइंस के स्टूडेंट को बहुत फायदा है। लेकिन आप इसमें से कुछ नहीं हो, नॉर्मल ग्रेजुएट भी हो तभी भी अप्लाई कर सकते हो, लेकिन 60% इसके अंदर मिनिमम रिक्वायरमेंट रहता है। तो ये देख लिया हमने एफकैट को। अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट पोस्ट के ऊपर। नेक्स्ट पोस्ट है हमारा नैनीताल बैंक के अंदर पीओ एंड क्लर्क। इस फॉर्म को कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है। हाल ही में इसका भी नोटिफिकेशन निकला था, इसका एग्जामिनेशन भी हुआ है। जो लोग भरे होंगे मेरे वीडियो के थ्रू बताना कैसा गया एग्जामिनेशन। ये ऐसा एग्जामिनेशन था, नैनीताल बैंक से लोग पहले तो डर जाते हैं कि नैनीताल के अंदर ही पोस्टिंग होगी। भाई नैनीताल बैंक का मतलब क्या है, बैंक ऑफ बड़ौदा में तो क्या बड़ौदा में रहोगे, ऐसा कुछ नहीं होता।
नैनीताल बैंक नाम है, नेशनलाइज बैंक है ये, बिलियन डॉलर्स में इसका रेवेन्यू है, तो केवल नैनीताल में रह के थोड़ी हो जाएगा। आपकी पोस्टिंग पूरे कंट्री में होने वाली है, स्पेशली नॉर्थ इंडिया के अंदर। तो आप ऐसे फॉर्म्स को जरूर भरा करो। कोई भी ग्रेजुएट इस फॉर्म को भर सकता है, इसका एग्जामिनेशन भी हो चुका है, फिर अगले साल आएगा ये, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। और मोस्टली मैं जितनी भी नौकरियां बता रहा हूं ना, डिफेंस वाली नौकरियां छोड़ करके सब में मोस्टली 28-30 साल तक के लोग अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि जितनी भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूं या बताने वाला हूं जॉब्स, उन सब की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि आप वहां पर क्लिक करके पिछले नोटिफिकेशन को देख सको कि आखिर किस तरीके की चीज़ें थी वहां पर। इसके अलावा मैं सोच रहा हूँ कि मैं ऐसी नौकरियों की भी लिस्ट बनाऊँ जिसके अंदर कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ऐसी सरकारी नौकरियाँ, और दूसरा ऐसी सरकारी नौकरी जिसके अंदर बिना एग्जामिनेशन के सरकारी नौकरी में आप जा सकते हो। तो ऐसे दो वीडियो मैं सोच रहा हूं बनाने के लिए। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि किस टाइप के वीडियो में आप लोग इंटरेस्टेड हैं। तो ये हमने देख लिया नैनीताल बैंक। अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट पोस्ट के ऊपर, जो कि है जीआईसी यानी जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के अंदर असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट। इस पोस्ट को ज़्यादातर ना बीटेक, लॉयर्स, एमबीए या फिर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स भरते हैं। इनके अलावा नॉर्मल ग्रेजुएट के लिए थोड़ी सी कम पोस्ट आती है। जनरल की पोस्ट कभी कभी आती है, जैसे इस साल इसमें ऐसी कोई पोस्ट नहीं आई थी। और इस नौकरी के बारे में आपको बता दूं कि ये one of the most prestigious नौकरी है इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर। असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट पे आप जाओगे, वर्कलोड भी कम होगा और सैलरी आप कौन सी उठा रहे होगे, बैंक पीओ वाली। तो ओवरऑल ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी नौकरियां है और इसकी एज की क्राइटेरिया भी 28 साल 30 साल तक जाती है। तो ओवरऑल मैं इसको अच्छी बात कहता हूं और ऑल ओवर इंडिया में आपकी इसके अंदर पोस्टिंग भी होगी। तो ये हमने देख लिया जीआईसी। अब हम आते हैं नेक्स्ट पोस्ट के ऊपर, जो कि है डी ट्रिपल एस बी के अंदर हमारी असिस्टेंट की, हेड क्लर्क की और टीजीटी टीचर्स की। इस नौकरी को ट्वेल्थ पास भी अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएट भी अप्लाई कर सकते हैं और आपके बीएड भी अप्लाई कर सकते हैं। ये नौकरियां बेसिकली दिल्ली सरकार खुद देती है अपने अलग अलग डिपार्टमेंट में सबॉर्डिनेट स्टाफ के लिए। मतलब बहुत हाई लेवल नौकरी नहीं पाओगे आप, लेकिन आप सबॉर्डिनेट रहोगे, आप किसी के अंडर ही रहोगे। तो कुल मिलाकर के आप ये समझ के चलिए कि बहुत अच्छी नौकरी है, स्पेशली दिल्ली में आपको पोस्टिंग चाहिए तो दिल्ली डोमिसाइल की जरूरत नहीं है, आप इस देश में कहीं के भी नागरिक को आप डी ट्रिपल एस बी का फॉर्म भर पाओगे। इसके अंदर एज का क्राइटेरिया भी चालीस चालीस साल तक है किसी किसी पोस्ट के अंदर। तो बहुत अच्छी पोस्ट है और इसके अंदर आपका सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है, मेंस एग्जामिनेशन है ही नहीं। तो ये हो गया डी ट्रिपल एस बी। अब हम आते हैं हमारे फोर्थ नंबर की पोस्ट के ऊपर, जो कि है सी डी एस यानी कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज। ये बेसिकली ग्रेजुएशन लेवल की सबसे बड़ी डिफेंस की रिक्रूटमेंट होती है। कोई भी ग्रेजुएट इस फॉर्म को भर सकता है। और एक और बात बता दूं, विक्रम बत्रा, जिसके ऊपर मूवी भी आई है अभी शेरशाह, विक्रम बत्रा भी सी डी एस की ही एंट्री के थ्रू नौकरी पाए थे और उनके ऊपर मूवी बनी, देश के लिए वो शहीद हुए। और भाई शहीद होने की नहीं है, उन्होंने सर्व किया और वो भी एज अ ऑफिसर सर्व किया और मेन फ्रंट में लड़ रहे थे, वो भी एज अ ऑफिसर लड़ रहे थे और लेफ्टिनेंट गए थे और उसके बाद तुरंत ही उनको कैप्टन बना दिया गया था। तो आप इस सीडीएस के एंट्री को समझ रहे हो, one of the most prestigious entry है डिफेंस के अंदर।
और इससे अच्छी एंट्री आपको नहीं मिल सकती। कोई भी ग्रेजुएट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, कोई परसेंटेज का रिक्वायरमेंट नहीं है, फाइनल ईयर के स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत अच्छी जॉब है और इसके अंदर कोई मेंस एग्जामिनेशन ही नहीं है, प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है और उसके अंदर भी जो फीमेल कैंडिडेट हैं, फीमेल कैंडिडेट यहाँ पे भी अप्लाई कर सकती हैं, एफकेट में भी अप्लाई कर सकती हैं। जितनी भी नौकरियां बताया हूँ ना, ऐसी कोई नौकरियां नहीं बता रहा हूँ जहाँ पे फीमेल अप्लाई नहीं कर सकती है। हाँ, सबसे पहली जो नौकरी है जो भारत के अंदर सबसे ज़्यादा सैलरी वाली नौकरी भी है, सबसे ज़्यादा प्रेस्टिजियस नौकरी भी है, वहाँ पर लड़कियाँ नहीं अप्लाई कर सकती, जो हमारे इस लिस्ट के नंबर वन पे है। उसके अलावा सबके अंदर लड़कियाँ अप्लाई कर सकती हैं, तो यहाँ पर भी अप्लाई कर सकती हैं। तो ये हो गई सीडीएस की डिटेल्स। अब हम आते हैं थर्ड नंबर के फॉर्म के ऊपर, जो कि है EXIM management trainee, import export bank of India. इसके अंदर बेसिकली अगेन लॉयर्स, ग्रेजुएट्स इतने ज़्यादा नहीं, और हुए भी तो 60% से ऊपर वाले आपके एमबीए, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स और बीटेक कैंडिडेट अप्लाई करते हैं। ये one of the most prestigious bank है। आरबीआई के बाद मैं बात करूं तो EXIM और ECGC, ECGC के बारे में भी बताऊंगा, वो भी अलग से बताऊंगा। ये दोनों सबसे प्रेस्टिजियस बैंक है किसी भी बैंकों से कंपैरिजन करें तो। स्टेट बैंक को और इनको आप बराबर लेके चलो, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा ऊपर मानता हूं क्योंकि इसका वर्क जो है बहुत खूबसूरत है। स्टेट बैंक में आपको बैंक जैसे काम करना है, इनका बैंकिंग का काम ही नहीं है, ये टोटली डिफरेंट टाइप का काम करते हैं। तो इसलिए मुझे पर्सनली ये नौकरियां पसंद है। तो मैंने आपको बताया किस टाइप के लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसका फॉर्म भी हर साल आता है ऑलमोस्ट, कभी कभी बीच में गैप हुआ है, कोरोना की वजह से गैप हो जाता है, लेकिन इस साल भी आया था, अगले साल भी आएगा, मुझे गारंटी है इस बात की, क्योंकि ज़्यादा पोस्ट इन्होंने नहीं लिए थे। तो आप नज़र बनाए रखें, मेरे ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर रखें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस चैनल पर भी मैं वीडियो के माध्यम से आपको बताता रहता हूँ कौन कौन से फॉर्म निकले हुए हैं। और सबसे बड़ी बात इस नौकरी की क्या है, मेन्स एग्जामिनेशन नहीं है, प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है, मेन्स नहीं है। आपका एक डिस्क्रिप्टिव पेपर है और उसके बाद इंटरव्यू है, मेन्स बीच में गायब है। तो आप देख सकते हो एग्जाम भी अच्छा है, अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो इसकी भी तैयारी कर सकते हो। तो ई एग्जाम हो गया। अब हम आते हैं हमारे सेकंड नंबर की पोस्ट के ऊपर। सेकंड नंबर की पोस्ट है हमारी I B A C I O, assistant central intelligence officer, one of the most prestigious नौकरी है इंटेलिजेंस ब्यूरो की, और कोई भी ग्रेजुएट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। आई बी ए सी आई ओ को आप हल्के में लेके मत चलिएगा, लाखों की संख्या में इस फॉर्म को लोग भरते हैं, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट से लोग इस फॉर्म को भरते हैं, आप सोच नहीं सकते। आई बी ए सी आई ओ का फॉर्म आएगा ना, मैं वीडियो अपलोड करूंगा, देखना बहुत ज़्यादा व्यू आते हैं उसके ऊपर। और सिर्फ व्यू की बात नहीं है, अब लोग भी उस फॉर्म को भरते हैं, 15 लाख 12 लाख ऐसे फॉर्म गिरते हैं इसके अंदर। बहुत अच्छा फॉर्म है, बहुत अच्छी नौकरी है, लेकिन अगेन थोड़ी सी आपकी डायनामिक नौकरी है, जिसको डेस्क वाली जॉब करनी है उसके लिए नहीं है। लेकिन हमारे लिस्ट में यह है क्योंकि नौकरी बेहतरीन है, आपकी लगभग 4600 ग्रेड पे वाली नौकरी है, सैलरी भी पचास पचपन हज़ार रुपये की इसके अंदर है और मेंस एग्जामिनेशन नहीं है। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा रिलीफ है ये। तो इस फॉर्म के ऊपर जरूर अपना नजर बनाए रखना। अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट फॉर्म के ऊपर, जो कि हमारा एनडीए यानी नेशनल डिफेंस एकेडमी। कोई भी ट्वेल्थ पास या ट्वेल्थ अपीयरिंग स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। ये दी जॉब है डिफेंस के अंदर। डिफेंस के अंदर आप जितने भी चीफ देखे होगे ना, मोस्टली 99% एनडीए के थ्रू जाते हैं। एनडीए वाले डोमिनेट करते हैं पूरे के पूरे डिफेंस सर्विसेज को। प्रैक्टिकली बताऊं तो सीडीएस वाले को भी डोमिनेट कर देंगे वो, क्योंकि उनका जीवन ही ट्वेल्थ के बाद से ही वो घुस गए हैं डिफेंस के अंदर। सीडीएस वालों ने तो बाकी दुनिया भी देखी है, लेकिन एनडीए वालों ने कुछ नहीं देखा। उन्होंने सिर्फ और सिर्फ डिफेंस देखा है, इसके अलावा कुछ नहीं। एयरफोर्स के अंदर पायलट बनते हैं, आर्मी और नेवी दोनों के अंदर ही मेन इन्फेंट्री के अंदर ये बंदे रहते हैं जो एनडीए के थ्रू जाते हैं। समझ में आया आपको? सैलरी भी आपको लेके चलो, आप ट्रेनिंग के वक्त छप्पन हज़ार एक सौ रुपये आपको सैलरी मिल रहा होगा। बस आप ट्रेनिंग करोगे ना, ट्वेल्थ पास करते ही छप्पन हज़ार एक सौ आपको मिल रहा होगा। तो बहुत ज़्यादा प्रेस्टिजियस जॉब है, बहुत ज़्यादा अच्छी नौकरी है। मैं इसको डेफिनेटली नंबर वन पे रखता हूँ ऑलमोस्ट सारे लिस्टों में, क्योंकि मुझे भी पर्सनली ये काफ़ी अच्छी लगती है और स्टूडेंट को बढ़ चढ़ के इस फॉर्म को भरना भी चाहिए। तो ये था हमारे टॉप टेन की लिस्ट। अब हम आते हैं हमारे बोनस के ऊपर। बोनस की बात करें, सबसे पहला ईसीजीसी के अंदर बैंक पीओ की फॉर्म। जैसे EXIM था ना, वैसे ही ईसीजीसी भी है। ये भी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट से रिलेटेड ही बैंक है। इसके अंदर भी फॉर्म आता है और इसको कोई भी ग्रेजुएट भर सकता है। इसके अंदर ऐसा नहीं है कि कोई लॉ वाला, एमबीए वाला, कोई भी ग्रेजुएट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। लेकिन इसके अंदर आपका अगेन डिस्क्रिप्टिव पेपर आता है, ठीक है, मेंस नहीं होता, एक डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है। तो ये हो गया हमारा बोनस का पहला। अब हम आते हैं नेक्स्ट पे, जो कि SBI apprentice. SBI apprentice बहुत फालतू नौकरी है, जो करियर देख रहे हैं वो इसको नहीं अप्लाई करें। जिनको लग रहा होगा कि प्राइवेट नौकरी में चाहिए या फिर प्लान बी जिसको चाहिए कि हाँ भाई एसबीआई अप्रेंटिस में लग जाता हूँ, दो साल तीन साल खटेंगे, चलो ठीक है बाईस साल का हूँ, पच्चीस छब्बीस में मैं निकल जाऊँगा वहाँ से। लेकिन क्या होगा कि गारंटी हो जाएगी कि अगर मैं करियर में कुछ भी नहीं कर पाया ना, तो एसबीआई अप्रेंटिस के एक्सपीरियंस का यूज़ करके कोई भी प्राइवेट बैंक में आपको नौकरी मिल जाएगी, मैं गारंटी देता हूँ आपको, ठीक है। कोई भी प्राइवेट बैंक में नौकरी मिल जाएगी एसबीआई अप्रेंटिस के आपका जो एक्सपीरियंस आप ले लोगे तो। तो इस वजह से मैं इसको इस लिस्ट में रखा हूं। तो ये हो गया हमारा बोनस का सेकंड। अब बोनस के लास्ट पे आते हैं और खूबसूरत वो है कोस्ट गार्ड। कोस्ट गार्ड के अंदर कोई भी नौकरी आप कर लो, किसी के अंदर मेंस नहीं होता। कोस्ट गार्ड नाम भी आ जाए ना और उसके आगे कुछ भी लिखा हो, यांत्रिक लिखा हो, चाहे आपका assistant commandant, assistant commandant IPS level का पोस्ट है, मेंस एग्जामिनेशन नहीं होता, सिंगल एग्जामिनेशन वाली नौकरी है। लेकिन इंटरव्यू में बताऊं बहुत टफ होता है। कोस्ट गार्ड का भी वैसा ही होता है, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का पार्ट है। कोस्ट गार्ड जो है, आपको शायद ना नॉलेज हो, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का पार्ट है। जो हमारे तीन फोर्सेस हैं, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, इसके अलावा जो चौथा कोस्ट गार्ड भी डिफेंस का पार्ट है। सारी फैसिलिटीज इनको मिलती हैं डिफेंस सर्विसेज की। तो ये थी हमारी सारी की सारी top ten list. I hope आप लोगों को ज़रूर फ़ायदा मिला होगा। कुछ भी आपको फ़ायदा मिला होगा ना तो वीडियो को लाइक करना, चैनल भी सब्सक्राइब करना, क्योंकि ये ऐसे वीडियोस मैं आप और लाते रहूँगा और ये जितने भी फॉर्म थे यहाँ पे इन सबके ऊपर जैसे ही अपडेट आएगा आपको वीडियो भी मिल जाएगा। और एक बात बता दूं, जितने भी हमने फॉर्म देखे ना इसके ऊपर अगर मैं बुक आपको बताऊं कुछ मोटा मोटा कि हाँ भाई ये पाँच तीन किताबें चार किताबें मस्ट बाई है, तो सबसे पहले जनरल अवेयरनेस के अंदर ना लूसेंट की किताब मस्ट बाई है, ज़रूर लीजिए। वैसे ही आपका इंग्लिश सेक्शन के अंदर एसेंशियल इंग्लिश की किताब मस्ट बाई है, ज़रूर लीजिए। क्वांट के अंदर अगर आप तैयारी करते हो, सारे की सारी नौकरियों की तैयारी करना चाहते हो तो फास्ट ट्रैक अर्थमेटिक परचेस करिए अरिहंत पब्लिकेशन का। और अगर आप क्वांट को डीपली टच करना चाहते हो तो एसेंशियल क्वांट की बुक परचेस करिए। इसके अलावा अगर आप रीजनिंग की बुक देख रहे हो तो आर एस अग्रवाल की रीजनिंग ठीक ठाक किताब है, और कंप्यूटर किताब देख रहे हो तो कंप्यूटर अवेयरनेस करके एक किताब आती है, वो भी काफी अच्छी किताब है। सबके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो बस यही था आज की वीडियो में। आई होप आपको इस वीडियो से फायदा मिला होगा। अगर आपको इस वीडियो से फायदा मिला तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट करें अपने डाउट को, और अगर आपको ऐसे और वीडियो देखने होंगे तो आप इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.